नमस्कार, मैं हूं विद्या सागर। स्वागत है आप सभी का TNP News में। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने प्रदेश की छात्राओं को बड़ी सौगात दी है। सीएम नीतीश ने कहा है कि 2023 से राज्य में मेडिकल और इंजीनियरिंग कॉलेजों की एक तिहाई सीटें लड़कियों के लिए आरक्षित रहेंगी और इसकी पूरी तैयारी कर ली गई है। उन्होंने कहा कि जब हम लोग पढ़ते थे तब कोई लड़की नहीं पढ़ती थी। हमने इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेज की पढ़ाई में लड़कियों के लिए कम से कम एक तिहाई सीट आरक्षित कर दी है। उन्होंने कहा कि हम लोगों ने ही वर्ष 2013 में बिहार पुलिस की बहाली में महिलाओं को 35% का आरक्षण दिया था। बिहार में जितनी महिलाएं पुलिस में हैं उतनी दूसरे राज्यों में नहीं है। वहीं JDU संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष Upendra Kushwaha इन दिनों पार्टी से नाराज चल रहे हैं। पार्टी में वो बगावत के रूप में नजर आ रहे हैं। वहीं अब उन्होंने 19 और 20 फरवरी को पटना के सिन्हा लाइब्रेरी में पार्टी कार्यकर्ताओं की बैठक बुलाई है। बैठक का उद्देश्य पार्टी को मजबूत करना बताया जा रहा है। Upendra Kushwaha की बैठक पर बीजेपी के विधान पार्षद नवल किशोर यादव ने पलटवार किया है। उन्होंने कहा कि अब JDU पार्टी कभी भी मजबूत नहीं हो सकती है। उन्होंने कहा कि JDU की जो स्थिति हो गई है उसमें कोई कुछ भी प्रयास कर ले, पार्टी मजबूत नहीं हो सकती है। वहीं बिहार के पूर्व कृषि मंत्री और आरजेडी विधायक सुधाकर सिंह दिन प्रतिदिन अपनी ही सरकार के खिलाफ बगावती बयान देते आ रहे हैं। ताजा मामले में उन्होंने नीतीश कुमार पर तंज कस दिया है। सुधाकर सिंह ने कहा कि राज्य की सरकार माफियाओं से मिली हुई है और अधिकारी खाद की तस्करी करते हैं। सुधाकर सिंह का बयान ऐसे समय में आया है जब JDU में कलह मची हुई है और खुद उन्हें आरजेडी द्वारा उनके विवादित बयानों की वजह से नोटिस जारी किया गया है। सुधाकर सिंह ने सूबे की सरकार पर हमला करते हुए कहा कि सरकार माफिया से मिली हुई है और सरकारी अधिकारी खाद की तस्करी करा रहे हैं। सीएम नीतीश कुमार लोगों की आंख में धूल झोंकना बंद करें और राज्य की सत्ता नौजवानों के हाथ में सौंपें। वहीं भागलपुर में 10 फरवरी को संघ प्रमुख मोहन भागवत, योग गुरु स्वामी रामदेव, आचार्य किशोर कुणाल समेत कई प्रमुख लोग पहुंच रहे हैं। कुप्पा घाट स्थित महर्षि मेंहीं परमहंस महाराज के निवास स्थल का लोकार्पण करेंगे। साथ ही महर्षि मेहू पर आधारित डॉक्यूमेंट्री का पोस्टर जारी करेंगे। इसे लेकर अखिल भारतीय संतमत महासभा और जिला प्रशासन की ओर से तैयारियां जोर शोर से की जा रही है। महासभा के महामंत्री दिव्य प्रकाश के मुताबिक सदगुरु निवास स्थल की जीर्ण शीर्ण स्थिति थी, इसका जीर्णोद्धार किया गया था। लोकार्पण समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में 10 फरवरी को संघ प्रमुख मोहन भागवत, स्वामी रामदेव जी समेत कई अधिकारी पहुंचेंगे। महासभा द्वारा तैयारियां की जा रही है। वहीं छपरा में एक युवक की पिटाई से मौत के बाद बवाल मच गया है। पिटाई का यह वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इसके बाद एक पक्ष के लोगों ने आरोपियों के घर पर हमला बोल दिया। इसके लिए बाकायदा महापंचायत बुलाई गई। इसमें बदला लेने का फैसला लिया गया। इसके बाद भीड़ ने मुखिया रूपा देवी के घर पर हमला बोल दिया। कुछ युवकों ने इंस्टा पर लाइव आकर भी इस हमले का प्लान बनाया। पिटाई के इस वीडियो को अलग अलग एंगल से सोशल मीडिया पर डालकर लोगों को भड़काया गया। कुछ युवकों ने तो इंस्टा पर हमले के पहले का वीडियो भी डाला है। इसमें सैकड़ों बाइक से युवक मुबारकपुर गांव जाते दिख रहे हैं। इन युवकों में मुबारकपुर गांव में मुखिया के घर हमला बोल आगजनी की, परिवार के साथ मारपीट भी की। इसके बाद से इस गांव में माहौल गर्मा गया है। भारी पुलिस फोर्स को तैनात कर दिया गया है और धारा 144 लगा दी गई है। इस बुलेटिन में बस इतना ही, लेकिन आप बने रहें TNP News के साथ। नमस्कार।